कागज की आत्मकथा। बच्चों, मैं हूँ कागज, जिस पर आप लोग लिखते हैं। पहले लोगों के पास कागज नहीं था। वे पेड़ के पत्तों, लकड़ी, छाल, चमड़ा, ईंट आदि पर लिखते थे, लेकिन उनको सुरक्षित रख पाना संभव नहीं था। धीरे धीरे लोगों ने मेरा आविष्कार किया। आज मैं आप लोगों को अपने जन्म का इतिहास बता रहा हूँ। साइलून नामक एक व्यक्ति था जो चीन का निवासी था। एक बार वह लकड़ी काटकर सपाट कर रहा था। उसने ध्यान से देखा तो उसे लकड़ी में रेशे दिखाई दिए। उसी समय उसके मन में विचार आया कि इन रेशों की लुगदी से ऐसी चीज बनाई जा सकती है जिस पर कुछ लिखा जा सके। फिर क्या था, वह प्रयोग में जुट गया। अनेक प्रयोग करने के बाद आखिर उसने मुझे बना ही लिया। हाँ, यह बात जरूर थी कि साइलून ने जब मुझे बनाया तब मेरी क्वालिटी अच्छी नहीं थी। मैं मोटा और खुरदुरा था। मुझे बनाने का तरीका भी थोड़ा कठिन था, लेकिन धीरे-धीरे मेरे रूप को निखारने की कोशिश की जाने लगी। मैं निखरता चला गया। आज तो मुझे अपने रूप पर गर्व है। मिस्र के लोग मुझे बनाने के लिए पैपिरस नामक पौधे का प्रयोग करते थे। इसी कारण मुझे पेपर कहा जाने लगा। मुझे जिन रेशों से बनाया जाता है उसे सेलुलोज कहते हैं। ये रेशे सभी पौधों में पाए जाते हैं। मुझे बनाने के लिए चीड़, देवदार आदि के पेड़ों की लकड़ी का प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है। मुझे कपड़े के रेशों से भी बनाया जा सकता है। मुझे बनाने के लिए पहले लकड़ी के लट्ठों को काटा और छीला जाता है, फिर उसमें पानी मिलाकर आग पर पकाया जाता है। इस प्रकार लुगदी बन जाती है। इस लुगदी को तार की जाली से छाना जाता है और फिर पानी निकली इस लुगदी को दबाकर कागज की परत बनाई जाती है। मुझे बनाने के लिए कई तरह के रसायनों का भी प्रयोग किया जाता है। आजकल मुझे सफेद, रंगीन, चमकदार, मोटा, पतला, पारदर्शी, दानेदार, खुरदुरा और रंग बिरंगा भी बनाया जाता है। मेरे हैंडमेड वाले रूप से बच्चे क्राफ्ट की बहुत सी वस्तुएँ बनाते हैं।
जिस फैक्ट्री में मुझे बनाया जाता है, उसे पेपर मिल कहते हैं। छापे खाने का आविष्कार हो जाने के कारण आजकल मेरी मांग बढ़ती ही जा रही है। जहाँ देखो वहाँ मेरा ही बोलबाला है। कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जहाँ मेरा प्रयोग न किया जाता हो। पत्र पत्रिकाएँ, समाचार पत्र, पुस्तकें, फॉर्म, लिफाफे आदि सभी मेरे ही कारण बने हैं। ज़्यादा क्या कहूँ, करेंसी नोट भी तो मुझसे ही बनता है। आजकल मेरा उपयोग अनेक प्रकार की वस्तुओं को बनाने में भी किया जाता है, जैसे थैले, सामान रखने के लिए गत्ते के कार्टन और डिब्बे, पेपर प्लेट आदि। मुझे खुशी है कि संसार की उन्नति में मेरा बहुत बड़ा योगदान है। कभी-कभी मेरा मन दुखी भी हो जाता है, क्योंकि मेरे कारण लाखों पेड़ काट डाले जाते हैं। आज पेड़ों के कटने से संसार में तरह-तरह की समस्याएँ उत्पन्न होती जा रही हैं। मेरे कहने का यह तात्पर्य नहीं है कि मुझे बनाया ही न जाए, बल्कि मुझे बनाने के लिए जितने पेड़ काटे जाएँ, उससे अधिक लगाए जाएँ। मेरा प्रयोग सावधानी पूर्वक किया जाए। बच्चों को ध्यान रखना चाहिए कि मेरा दुरुपयोग कभी भी ना हो। मुझे फाड़कर इधर-उधर ना फेंकें, बल्कि फिर से लुगदी बनाकर मुझे नया जीवन दें। इसे पुनर्निर्माण या रिसाइकलिंग कहते हैं। आजकल प्रत्येक पाठशाला में बच्चों को लुगदी से मुझे बनाने का गुण सिखाया जाता है। पश्चिमी देशों के लोग इस विषय में जागरूक हैं। इस विधि के द्वारा वे पुनः मुझे बना लेते हैं। हाँ, जब मेरी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं होती तो मुझसे थैला, गत्ता आदि बना लिया जाता है। बच्चों, आप सभी मेरा भरपूर उपयोग करो, लेकिन बर्बाद मत करो।